हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी dehati ladke का season 2 Amazon minitv पर देखकर ख़त्म किया है। टोटल 10 एपिसोड है, पहले की तरह 24-24 मिनट की लेंथ एंड टोटल जो लेंथ है सीजन 2 की वो है 4 घंटे। एंड सीजन 1 जो था वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था कुनी किन्हीं चीज़ों को लेकर, तो इस वजह से मैं एक्साइटेड था सीज़न 2 को भी देखने के लिए एंड अभी अभी ख़त्म किया है। एंड let me tell दोस्तों भाई काफ़ी मज़ा आया है सीज़न 2 को देखने में। यहाँ पर जो फील है, जो इमोशन है, जो डेप्थ है, जो गहराई है, जो दोस्ती है, जो फ्रेंडशिप है, जो बॉन्ड है, जो रिलेशनशिप है, जो प्यार मोहब्बत है, जो कुछ भी यहाँ पर हमको देखने को मिलता है, जो परफॉर्मेंसेज हैं, जो राइटिंग है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है इस शो की। हाँ ये ज़रूर है कि स्टोरी उतनी ज़्यादा कुछ यूनिक नहीं है सीज़न 2 में, लेकिन जो परफॉर्म परफॉर्मेंस है एंड जो राइटिंग है उसमें इतना दम है, उसमें इतना पोटेंशियल है कि आपको ये शो इंगेज करके रखेगा पूरी तरह से शुरू से लेकर एंड तक। लेकिन हाँ थोड़ा लंबा भी फील हो सकता है क्योंकि जैसा कि मैंने कहा स्टोरी उतनी ज़्यादा कुछ खास यहाँ पर नहीं है। ऐसा फील होगा आपको कि सीज़न 1 की तरह ही सीज़न 2 में भी चीज़ें रिपीट हो रही हैं। जैसे कि वो कैरेक्टर है रजत और प्रेरणा, सीज़न 2 में इन लोगों की रिलेशनशिप में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आ रहे आ रहे थे। एंड अगेन यहाँ पर भी है, कभी उसको आ, दोनों करीब आ जाते हैं, कभी दूरियाँ बढ़ जाती हैं, कभी चीज़ें अच्छी होती हैं, ख़राब भी होती हैं। एंड दो, जो दोस्त हैं, जो युवान है एंड शशांक है एंड इन लोगों रजत है, इन लोगों के बीच में भी कुछ अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं यहाँ पर सीजन 2 में भी। तो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पर चलती रहती, मतलब ups and downs, ups and downs, वहीं ये शो घूमता रहता है। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर जो कुछ भी यहाँ पर चल रहा था, मतलब एक जो एक राइटिंग है इस शो की, जो मैं कहना चाहता हूँ कि कहानी जिस तरीके से लिखी गई है, उसको जिस तरीके से हमारे सामने प्रेजेंट और एग्जीक्यूट किया गया है, वो कुछ काफ़ी अच्छा है। एंड उसमें इतनी दम है कि आपको इंगेज करके रखेगा। एंड एक्टर्स की एक्टिंग जैसा कि मैंने कहा, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी, बहुत ज़्यादा नेचुरल परफॉर्मेंस इन लोगों ने दी है। सभी नहीं, यहाँ पर जो 4 मेन कैरेक्टर्स हैं सभी नहीं बहुत अच्छा दिया है, तो ये चीज़ यहाँ पर बहुत अच्छी। बाकी स्टोरी यूँ चल रही है कुछ कि जैसे सीजन 1 में उन लोगों के बीच में चीज़ें ख़राब हो गई थी एंड सीजन 2 में फिर से चीज़ें सही हुई, अगेन ख़राब होती हैं, फिर थोड़ी बहुत सही होती हैं, फिर से ख़राब हो जाती हैं। तो वही आप ये आपको ये फील होगा कि सब कुछ रिपीट हो रहा है, मतलब सीज़न 1 की तरह ही, एंड ज़्यादा कुछ नया वो लोग नहीं कर रहे हैं स्टोरी लाइन के नाम पर। लेकिन अब जो भी है वो यही है। एंड एक चीज़ और है यहाँ पर जो एक्सपीरियंस आपका ख़राब करेगी, कुछ कुछ जगह बैकग्राउंड स्कोर जो है वो थोड़ा लाउड फील होता है एंड जो डबिंग है ऐसा लगता ही नहीं कि फिर शो की डबिंग करी गई, उन्होंने जो शूट किया है वही उन्होंने यहाँ पर दिखा दी, मतलब स्टूडियो में फिर शो की डबिंग नहीं की गई है दोबारा से। तो इस वजह से कुछ कुछ जगह जो साउंड क्वालिटी है, जो जो आवाज़ है इन लोगों की, जो वॉइस है, वो उतना अच्छे से रिकॉर्ड नहीं हुई है। ऐसा फील होता है कि मतलब फील क्या होता है, मतलब डबिंग करी ही नहीं गई है, अगर करी गई है तो वो नहीं लगता कि डबिंग की गई है। तो ये बाकी कुछ कुछ जगह बैकग्राउंड स्कोर थोड़ा लाउड हो जाता है, तो उस वजह से थोड़ा डिस्टर्बेंस हो सकता है यहाँ पर। बाकी तो बस थोड़ा लंबा फील होता है, लेकिन जो भी था अच्छा ही था, एंगेजिंग था, इंटरेस्टिंग था एंड बोर नहीं करेगा ज़्यादा। एंड जो ड्रामा चल रहा है, जो मसाला चल रहा है, जो चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं वो अच्छी हैं। तो ये है। बाकी एक्टिंग और राइटिंग अच्छी है तो मतलब यही एक काफ़ी बड़ी चीज़ हो जाती है कि एक शो आपको कितना ज़्यादा इंगेज करके रख सकता है, आपको कितना ज़्यादा एंटरटेनिंग लग रहा है एंड कितना आपको मज़ा आ रहा है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं इस शो में।
तो ये बाकी इमोशन भी है, इमोशनल भी हो गए आप, कभी कभी आपको गुस्सा भी आएगी कुछ कैरेक्टर्स की हरकतों को लेकर, एंड कुछ चीज़ें अच्छी भी हैं जब आपको खुशी भी होगी, गम भी होगा, दुख भी होगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं इस शो में सीजन टू में। एंड फिलहाल जैसा कि मैंने कहा कंक्लूड नहीं किया गया है, सीजन थ्री भी इस शो का आना है। एंड मैं उम्मीद करूंगा कि इस बार स्टोरी लाइन के नाम पर वो कुछ अच्छा लाएं एंड फिजूल में इतना लंबा दस एपिसोड तक ना खींचें। ये ज़्यादा लगता है कि सीजन टू और सीजन वन में बीस एपिसोड हो गए, लेकिन उतना ज़्यादा कुछ ग्रेट नहीं हुआ स्टोरी लाइन के नाम पर। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। थ्री स्टार आउट ऑफ फाइव इस शो के लिए चाहें तो फैमिली के साथ देख सकते हैं, कुछ भी न्यूडिटी किसिंग वगैरह यहाँ पर नहीं है। एक दो हल्की फुल्की कुछ गालियाँ सुनने को मिल सकती हैं इस शो में। एंड शुरुआत में तो कॉमेडी भी थी, मतलब वो जो कैरेक्टर था, जो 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 आशिक था जिसके पास वो लोग जा रहे थे, मतलब लड़ाई वड़ाई हो गई थी, एंड उसके पास हबीबुल्ला नाम था अगर मैं गलत नहीं हूँ, जी हाँ हबीबुल्ला, तो वो उसको लूज मोशन लग गए, तो वहाँ पर कुछ अच्छी खासी कॉमेडी भी इस शो में है। तो ये थ्री आउट ऑफ फाइव इस शो के लिए। बाकी देखा है तो लिख के बताना आप लोगों का इस पर क्या ठीक है। एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को। वीडियो को niteshanand. Thank you.